So hello guys and last time हम इस जगह पे पहुँच गए थे जो कि भाई ये क्लाउन्स का बेस है। सो, जो क्लाउन्स गैंग है उसका ये बेस है एंड हम अभी अभी रोमन को बचा के आए थे इनके हाथों से। एंड फिर हमें केन ने भेज दिया दोबारा कि भाई तुम इनके बेस में जाओ एंड इन्होंने कुछ और बंदे हमारे पकड़ रखे हैं, हमें उन्हें भी रेस्क्यू करना है एंड भाई इनका ये पूरा बेस डिस्ट्रॉय करना है। तो फाइनली अब हम इस जगह पे पहुँच गए थे एंड भाई मुझे ज़्यादा बंदे इनके मिले भी नहीं थे इस जगह पे एंड ये इनका कैंप था फाइनल। तो अब देखते हैं भाई इनके कैंप में घुस के क्या होता है अंदर। तो भाई अंदर से तो भाई इन्होंने ठीक ठाक सजा सजू के रखा है। एंड ये देखो भाई क्या डॉल जैसा है। ओह भाई थोड़ा सा डरावना हो रहा है अब माहौल। ओके तो यहाँ पे भाई स्टेयर स्टेयर जा रही है। इन्होंने पक्का कोई शॉपिंग मॉल पे कब्जा किया है भाई और उसको अपने बेस में कन्वर्ट कर दिया है। तो ये घुसते अंदर And ये देखो बड़ी सी डॉल दिख रही है भाई सामने ही,
There's someone keeping watch. Looks like he's playing some sort of game.
देख रहे हो।
A big guy, right?
Okay guys, सो अभी मुझे फटाफट रेडियो पे कॉल आया कि मुझे यार इन बंदों को रेस्क्यू करना है एंड भाई फटाफट चुपचाप से रेस्क्यू करना है ताकि उनकी नज़र नहीं पड़े। तो भाई मैं फटाफट से इनको रेस्क्यू कर ही रहा होता हूँ, लेकिन गाइस तभी मुझसे एक गलती हो जाती है। जब मैं लास्ट वाले को रेस्क्यू कर रहा होता हूँ ना, इनका जो यहाँ पे क्लाउन का समझ लो इस टाइम जो यहाँ का लीडर है वो मुझे देख लेता है। एंड भाई ये देखो वो लीडर, भाई क्या बड़ा, अरे इसको इसने लात मार के भाई साइड कर दिया। एंड अब मेरी बारी आने वाली है। और गाइस तो भाई फटाफट से इनको भी मारता हूँ। एंड यार इसने जो लात मारी थी, अगर कहीं मुझे पड़ गई ना वो लात, तो मैं भी ऐसे ही ना गिर जाऊँ। तो भाई मैं तो इससे दूर से फाइट लेने वाला हूँ, नज़दीक तो मैं जाऊँगा नहीं इसके। एंड ये पता नहीं भाई क्या तोप के गोले से फेंक रहा है। भाई हट, अबे तू हटे चिरकुट, जब दो बड़े भाई फाइट कर रहे हैं बीच में चिरकुट को नहीं आना चाहिए। चल निकल। अबे इसकी कितनी पावर है भाई, ये तो बढ़ती जा रही हो। ओ भाई बच गया मैं बिल्कुल बाल बाल। भाई इसने मेरी कितनी हेल्थ कर दी डैमेज, अगर एक शॉट और बचता ना भाई मैं ख़त्म था। मैं फटाफट यार पहले हेल्थ लगा लेता हूँ क्योंकि यहाँ से भाई निकलना।
Why?
ये देखो भाई कैसा है इतना बड़ा सा ये।
Place up?
ओके गाइस, तो अब मैंने यार सबको रेस्क्यू तो कर लिया है एंड अब रहा है मेरा एक काम जो कि भाई इनके बेस को डिस्ट्रॉय करना है। तो फटाफट से मैं बैंडेज लगा लेता हूँ एंड यहाँ पे मुझे कोई टी एन टीज ढूंढने हैं जो इन्होंने रख रखे थे संभाल के। तो फाइनली मुझे वो मिल चुके हैं। एंड भाई देखो कैसे गिफ्ट रैप करके रखा है भाई बॉम्ब। ओके तो मुझे ये लाइट करना है बस एंड अब देखते हैं क्या होता है। ओह ओके, तो ये पूरी जगह फटने लग गई है। ये देखो भाई चारों तरफ आग। भाई जो इनका जो मेन लीडर है ना, जो अभी यहाँ पे नहीं है, मेरे से तो बहुत गुस्सा होने वाला है भाई, मैंने उनका इसका एरिया ही डिस्ट्रॉय कर दिया है। तो यार फटाफट यहाँ से निकलते हैं इससे पहले कि यार ये यहाँ पे मैं ही जल के ना मर जाऊँ। तो फटाफट इस जगह से भागता हूँ। एंड मुझे अभी भी रेडियो पे कॉल आया था एंड उसने बोला कि यहाँ पे कहीं पे आगे मेरा बाइक खड़ा है कि, तो वो देखते हैं जाके कि कहाँ पे है वो बाइक।
ओ अच्छा ये रहा वो। तो ये मेरा बाइक तो नहीं है क्योंकि मेरा तो रेड कलर का है यार। तो चलो जो भी बाइक मिल रहा है भाई ले जाते हैं, यहाँ से भागना ही तो है। तो फटाफट इसको स्टार्ट करता हूँ यार, यहाँ से निकलता हूँ।
My bike!
And अबे खराब बाइक दिया है क्या यार, मुझे ऑन फुट ही जाना पड़ेगा अब।
How could you?
अबे कैसा बाइक दिया भाई। ओके तो अब मुझे ओ shit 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 on foot नहीं जा सकता। अभी पहले मुझे इनको पेलना पड़ेगा फटाफट यार। अबे ये कौन मार रहा है मेरे को, अबे कहाँ से मार रहा है भाई, कहाँ कहाँ तो ये स्पॉन हो जाते हैं साले। इधर आ तू, चल निकल भाई। अगर ये बाइक होता ना, अभी अभी भी डैमेज पड़ रहा है। चल निकल तू साले, इतनी रेंज में मार रहे। ओके गाइस, सो इसके बाद मैं इन लोगों को यार फटाफट मारता हूँ ताकि मैं यहाँ से बाहर निकल सकूँ। एंड जैसे मैं आगे जाता हूँ तो भाई मैं एक जगह पे ट्रैप हो जाता हूँ। बेसिकली यहाँ चारों तरफ आग लगी होती है एंड मेरे को जाने का कोई रास्ता नहीं होता है। तभी मुझे यहाँ पे एक बंदा खड़ा होता है एंड ये बोलता है कि यहाँ पे एक मैन होल है, हम इसके अंदर से जा सकते हैं। तो भाई मैं इस पर ट्रस्ट करता हूँ और जब हम नीचे जाते हैं तो भाई यहाँ पे एक और कुछ अंडरग्राउंड सबवे टाइप था बना हुआ भाई। एंड मैं इस बंदे से बात करता हूँ and इसको Thank you बोलता हूँ कि भाई इसने मेरी जान बचाई।
Thank you for saving me.
एंड ये बोलता है कि कोई बात नहीं, ये एक स्कैवेंजर का ग्रुप है जो बेसिकली मटेरियल्स मटेरियल स्कैवेंज करते हैं एंड उन्हीं को बेच के अपना गुजारा करते हैं। तो ये एक स्कैवेंजर टाइप गैंग है इनकी, ठीक है। तो भाई इसने बोला कि तुम एक्सप्लोर कर सकते हो एंड ये मुझे अपने लीडर से भी मिलवाएगा। तो भाई यहाँ पे देखो ठीक बेंच प्रेस वगैरह मार रही है भाई लड़कियाँ। तो भाई मैं इस जगह को एक्सप्लोर कर रहा था एंड मैं देखता हूँ भाई पूरा इन्होंने एक सबवे ट्रेन स्टेशन भाई कब्जे में लिया होता है अपने, क्योंकि अंडरग्राउंड है। तो भाई ये लोग यहीं पर रहते हैं एंड ये एक थ्रोन भी मुझे दिखता है जो कि भाई इनके लीडर का है। तो अभी मुझे यार इनके लीडर से मिलना है एंड उसको भी thank you करना पड़ेगा क्योंकि उनके बंदे ने मुझे बचाया है। तो चलते हैं भाई इसके लीडर के पास। एंड जब मैं जा रहा होता हूँ तो अभी मुझे एक बंदा मिलता है भाई, इसकी हालत बहुत ही बुरी होती है।
Please, just a little food.
देखो इसके फटे फुटे कपड़े होते हैं एंड ये मुझसे भाई मतलब भीख ही मांग रहा होता है एक तरीके से फूड। तो मैं इसको यार दे ही देता हूँ कि चल यार कुछ दे देता हूँ इसको सप्लाई। लेकिन तभी मुझे पता लगता है भाई ये तो एक्टिंग कर रहा है एंड ये बता रहा है। सो गाइज इसने मुझे एक स्किल बताया बेसिकली अगर हम भी ये सब चीज़ें कर सकते हैं। ये देखो मतलब अगर हम ये वाला कमांड यूज़ करेंगे तो हम बिल्कुल ये देखो भीख मांगने पे आ जाएंगे, और अगर डिमांड वाला करेंगे तो भाई मतलब हम डिमांड कर रहे हैं। तो इसने एक तरीके से नया स्किल सिखाया मुझे। चलो कोई बात नहीं, अब ये टाइम पास हो गया। अब चलते हैं भाई इनके लीडर से बात करते हैं। तो कहाँ पे यार इनका लीडर? ओके तो ये tank यही मिलवाएगा मुझे उनके leader से।
Well, who do we have here? I see you still remember me, Tang.
Okay तो ऊपर बैठा हुआ है वो शायद, तो ये मुझे बता रहा है कि अब मैं उनसे उससे बात कर सकता हूँ।
That I do, Peter. I brought a new friend, too. I've been looking for you. Did you know that?
तो चलो यार चलते हैं इसके लीडर से भी बात करते हैं।
No face over there.
यार भाई ये देख रहे हो भाई कैसे Station में बैठा और कहाँ भाई ऊपर चढ़ के बैठा हुआ है।
Yeah, you. Come closer and let me get a better look at you.
तो यार इससे फटाफट बात करते हैं। एंड ये कहाँ किसकी फोड़ी भी है भाई किसी ने। तो चलो इससे बात करके देखते हैं। ओके गाइस, सो मेरी इनके लीडर से बात हो चुकी है। तो ये बता रहा था, एक तो भाई मेरा नाम नूम पूछ रहा था कि कहाँ से हूँ क्या हूँ, तो मैंने इसको सब कुछ बताया। एंड अब मेरा बस यहाँ से जाने का टाइम हो चुका है। अब चलते हैं फटाफट केन को बताते हैं कि भाई मेरे साथ क्या क्या हुआ एंड इस ग्रुप के बारे में बताते हैं कि मुझे इन्होंने बचाया। तो मैं जब यहाँ पे वापस आ गया था अपने शेल्टर में, यह देखता हूँ भाई ये क्या बंदा भाई ख़त्म हुआ पड़ा है, क्या हो गया भाई, ज़्यादा पी ली क्या? ओके तो अब फटाफट चलते हैं, पहले ये केन से बात करता हूँ एंड इसको सब कुछ बताता हूँ कि मेरे साथ क्या क्या हुआ। ओके गाइस, तो फाइनली मेरी केन से भी बात हो चुकी है एंड ये काफ़ी ज़्यादा खुश है मेरे से। एंड ये बोलता है जितने भी मैंने बंदे सेव किए वो भी खुश है मुझसे और वो मुझे थैंक यू वैंक यू बोल रहे थे। एंड ये भी मुझसे बहुत ही ज़्यादा खुश है। एंड इसने मुझे एक और बात बताई है कि जो वो रोमन था ना, वो हमसे मिलना चाहता है भाई, वो पर्सनली मुझे थैंक करना चाहता है क्योंकि भाई उसकी हमने जान बचाई थी। तो भाई चलते हैं ज़रा रोमन को भी मिलते हैं एंड देखते हैं भाई वो हमसे क्या बात करना चाहता है।
Are you looking to fix your vehicle or buy?
ओके तो यहाँ पे रहा वो रोमन एंड भाई अब तो सही हालत में लग रहा है ये। ओके गाइस, तो मेरी इससे बात हुई एंड इसने भी वही थैंक यू थैंक यू बोला मुझे एंड इसने एक मुझे गिफ्ट भी दिया है। तो चलो खोल के देखते हैं भाई इसने क्या दिया है। ओह फ्यूल क्रेट, एमो क्रेट। तो भाई यहाँ पे तो यही सब मिलेगा गिफ्ट में, जो कि काम आती है बल्कि यहाँ पे चीज़, क्योंकि ये लोग भी स्कैवेज करके लाए होते हैं। तो अब मैं सब कुछ भाई सोच रहा था कि हैप्पी एंडिंग हो चुकी है, लेकिन भाई ऐसा कभी नहीं होता है, क्योंकि भाई यहाँ पे प्रॉब्लम्स ना गेट पे खड़ी होती है, बस कोई लेने वाला चाहिए कि किसको वो चाहिए। तो केन ने अभी अभी मुझे एक जॉब दिया है। सो बेसिकली यहाँ पे बियर का अटैक हो रहा है। बियर जो भालू है भाई, जो हमें एक गेम क्या बोलते हैं, जो हम पीछे गए भी थे तो हमें वो दिखा भी था जंगल में, लेकिन वो इस शेल्टर के कुछ ज़्यादा ही करीब आ चुका है। एंड अब मुझे वही इंस्पेक्ट करने जाना है कि भाई ये बियर इतना करीब क्यों आ चुका है, मतलब शेल्टर के। एंड भाई अगर वो ज़्यादा डेंजरस हुआ तो हमें शायद उसे मारना भी पड़ सकता है। तो अभी मुझे यहाँ पे बेसिकली उसके क्लू ढूंढना है। तो ये मुझे कुछ तो इन्होंने यार इंस्ट्रूमेंट दिया है भाई, ये क्या है भाई, ग्रीन ग्रीन सा हो गया सब कुछ। ये तो भाई सुअर जैसे दिख रहे हैं भाई यहाँ पे तो, यहाँ पे तो कोई बियर नहीं दिख रहा है। तो अभी शायद मुझे इंस्पेक्ट करना है कि भाई यहाँ पे बियर आया था कि नहीं। ओके, तो यहाँ पे भाई इसने एक डियर को मार रखा है बियर ने। ओ भाई अगर वो सब कुछ मारता गया तो हम क्या खाएंगे भाई, हमारे को भी तो ये ही डियर डुअर खाने पड़ते हैं। ये देखो भाई ये इसको बियर ने अटैक किया हुआ है। तो भाई इतने करीब तो अब बियर को हम नहीं रहने दे सकते, कम से कम वो शेल्टर से दूर तो होना चाहिए, नहीं तो भाई हमारे लोगों को खाने लग जाएगा। एंड वो मुझ पे भी देख लो उस टाइम अटैक कर दिया था उसने। एंड भाई जैसे ही मैं ये सब इंस्पेक्ट कर रहा होता हूँ तभी मुझे एक बंदा दिखता है पीछे खड़ा हुआ। एंड अब इससे मैं बात करता हूँ तो भाई पूछते हैं ज़रा इससे ये क्यों खड़ा हुआ है यहाँ पे। एंड गाइस तुम बिलीव नहीं करोगे इसने जो मुझे बताया।